हेलो प्रिंस एंड प्रिंसेस, आप सभी का इस खूबसूरत सवेरा में स्वागत है। यह हमारे चैनल soul's desire का पहला वीडियो है। soul's desire मतलब कि हमारी आत्मा की इच्छा, मतलब हमारी आत्मा क्या चाहती है। कभी-कभी कुछ ऐसा होता है जैसे कि हम किसी को लूट लिए तो हमें पैसा मिल गया तो हम खुश हो गए और इस पैसा से ऐसा करेंगे, पर अंदर से उदास रहते हैं कि उसका पैसा हम छीन लिया। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हाँ, जिसे हमें भूख लग रही है और हमारे पास खाना है और सामने वाला भी भूखा है, पर हम सामने वाले को खाना दे दिए, तकलीफ़ तो हो रही है, हमें भूख लग रहा है ज़ोर से, लेकिन अंदर से बहुत खुशी होती है कि सामने वाला का पेट भर गया। तो इसी प्रकार की आदतें हैं और ऐसे ही व्यवहार के बारे में हम बात करेंगे। हम अपने सभी वीडियो में हमारी सोच, मानसिकता, आदतें और जो हम काम करते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। जो हम करते हैं वो सही है, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हम खुद को बदलेंगे, हमारी सोच को बदलेंगे और अपने जीवन को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है जीवन। जीवन प्रारंभ तब होता है जब हम जन्म लेते हैं और इसका अंत तब होता है जब हम मरते हैं। पर जीवन इसके बीच में हम क्या करते हैं, जन्म से लेकर मरने तक, इस बीच में हम जो काम करते हैं वही जीवन है। हमारी यादें और हमारे कार्यों को लेकर दूसरों की यादें, वही जीवन। धरती पर बहुत सारे जीव हैं, सबका अपना अपना जीवन है। जो जिस योनि में जन्म लेता है उसका जीवन उसी आधार पर होता है। हम अभी मनुष्य जन्म लिए हैं तो हम मरेंगे, उसके बाद हम दूसरी योनि में जन्म लेंगे। हो सकता है हम गाय बन जाए, कुत्ता बन जाए, बिल्ली बन जाए, चूहा बन जाए या फिर मच्छर बन जाए। तो यह हमारे कर्मों के आधार पर होता है। चलिए एक उदाहरण से समझते हैं। आजकल सबके पास जनरली फ़ोन होता ही है, तो हम फ़ोन का ही उदाहरण मानते हैं। मान लीजिए कि एक सिम है, सिम हमारा कर्म हुआ। अब उसको कैसा फ़ोन मिलेगा, महंगा फ़ोन मिलेगा, सस्ता फ़ोन मिलेगा, तो यह डिपेंड करता है कि वह कौन जनरेशन का सिम है। अगर वह सेकेंड जनरेशन का सिम है तो उसे छोटा सा फ़ोन मिलेगा जिसमें कॉलिंग कर सकते हैं और मैसेजिंग टाइप करके भेज सकते हैं। अगर वो थ्री जी है तो स्मार्टफ़ोन मिलेगा, थोड़ा फंक्शन कम होंगे स्मार्टफ़ोन में, पर उसे स्मार्टफ़ोन ही मिलेगा जिसमें हम इंटरनेट यूज कर सके, यूट्यूब, व्हाट्सअप, इंस्टा ये सब चला सके। अगर फोर जी है, फिफ्थ जनरेशन का, फोर्थ जनरेशन का सिम है तो उसे और महंगा फ़ोन मिलेगा और एडवांस फ़ोन मिलेगा जिसमें रैम ज़्यादा होगा। मतलब सिम हमारा कर्म हुआ, मतलब हमारा कर्म डिपेंड करता है कि हम किस योनि में जाएंगे। अगर हमारा कर्म बुरा रहेगा तो उसी प्रकार हम कोई सुअर, कुत्ता या फिर कीड़े मकोड़े के रूप में जन्म लेंगे। अगर हमारे कर्म अच्छे हैं तो हम इंसान के रूप में जन्म लेंगे। अगर मान लिया कि हमारा जन्म कुत्ता के रूप में भी हुआ तो किसी अमीर घर का कुत्ता बनेंगे। ऐसा होता है जीवन, जीवन चक्र जिसमें हम अलग अलग योनि में जन्म लेते हैं। पर ऐसा भी तो हो सकता है कि सिम फोर्थ जनरेशन का ही है, पर उस ऐसा फ़ोन मिला जो कि हैंग कर रहा है। पर इससे निराश नहीं होना है। मान रहे हैं कि हमारे जीवन अभी कष्ट से चल रहा है, पर ये एक परीक्षा है। हमको पता है कि जो फ़ोन चला रहा है वो कितना दिन तक उस हैंग करता हुआ फ़ोन में फोर जी सिम रखेगा। फ़ोन तो बदलेगा ही ना। तो बस हमें इंतज़ार करना है और अच्छे काम ही करना है जिससे हमें अच्छा योनि मिल सके। मानव जन्म लेना बहुत ही कठिन काम है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप बुरे कर्म करोगे तो उस योनि में जाओगे तो फिर मानव योनि में जन्म लेने का अवसर नहीं मिलेगा। पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि मान लीजिए कि आपको नौ महीने तक कोई बंद कमरा में रख दिया हो जिसमें आप सांस भी नहीं ले सकते हो, ना खा सकते हो, ना कुछ कर सकते हो, कैसा महसूस होगा? वैसे ही एक बच्चे को माँ के गर्भ में महसूस होता है। इतने कष्ट के बाद आप इस दुनिया में आए हैं तो ऑब्वियस सी बात है आपको अच्छे कर्म ही करने चाहिए ताकि दोबारा उसी कष्ट का सामना ना करना पड़े। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में जिसमें हम आगे और जीवन की बातें करेंगे। तब तक के लिए Jai Hind.